नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Khabar, आपके साथ मैं हूँ मोहित ठाकुर। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं MP की पांच बड़ी खबरों के साथ। जबलपुर में लोग पुलिस के काम की सराहना करते नहीं थक रहे हैं। दरअसल पुलिस अधीक्षक अमित सिंह और क्राइम ब्रांच के संदीप मिश्रा के निर्देशन में गुम मोबाइल के पांचवें चरण में साइबर सेल की एक टीम ने इक्यावन खो चुके मोबाइलों को ढूंढा है और उन्हें मालिक तक पहुंचाया है। जोगेंद्र सिंह ने बताया कि डेढ़ साल पहले ट्रेन में उनका मोबाइल खो गया था, जिसकी सूचना उन्होंने पुलिस को दी थी, जो पुलिस की सक्रियता पर उन्हें वापस मिल गया। वहीं पुलिस अधीक्षक दीपक शुक्ला ने बताया कि साइबर सेल की मदद से इक्यावन खोए हुए मोबाइलों को खोजा गया है, जिनकी अनुमानित कीमत लगभग 35 लाख रुपए बताई जा रही है। और उधर जबलपुर पुलिस को एक बड़ी सफलता उस वक्त हाथ लगी जब पुलिस और क्राइम ब्रांच ने संयुक्त टीम बनाकर पाट बाबा रोड विधानगर कॉलोनी पर घेराबंदी की, जहां टीम ने चार बदमाशों को अवैध हथियारों के साथ गिरफ्तार कर लिया। पुलिस अधीक्षक अमित सिंह ने बताया कि उन्हें सूचना मिली थी कि कुछ बदमाश किसी बड़ी घटना को अंजाम देने की फिराक में थे, जिस पर कार्रवाई करते हुए उन्होंने घेराबंदी की और घेराबंदी करके आदेश दिए, जिससे टीम को बड़ी सफलता हाथ लगी। अमित सिंह ने यह भी कहा कि पकड़े गए बदमाशों के पास टीम को तीन पिस्टल, दो कट्टा, आठ कारतूस समेत तीन चाकू भी बरामद हुए हैं। और जबलपुर गढ़ा में मुख्य सब्जी बाजार में एक तेज रफ्तार कार ने महिला को टक्कर मार दी, जिससे बाजार में लोगों की भीड़ जमा हो गई। मौके पर मौजूद लोगों ने पुलिस को सूचना दी और घायल महिला को अस्पताल में पहुंचाया। मौके पर मौजूद लोगों ने बताया कि बाजार में भीड़ रहती है, आए दिन किसी ना किसी को चोट लग जाती है, लेकिन प्रशासन है कि कोई सुध नहीं लेता। वहीं उन्होंने ये भी बताया कि ये पूरी घटना सीसीटीवी में कैद हो गई है। और जबलपुर सीबीआई की विशेष न्यायालय ने 2013 के वन रक्षक भर्ती घोटाले में एक अहम फैसला सुनाया है, जिसमें कोर्ट ने आरोपियों को चार-चार साल की सजा सुनाई है। आपको बता दें कि 2013 के वन रक्षक भर्ती के लिए मुरैना में एक परीक्षा आयोजित की गई थी, जिसमें मुख्य अभ्यर्थी की जगह परीक्षा देने वाले दूसरे व्यक्ति को बैठा दिया गया था। लिखित परीक्षा तो निकाल ली गई, लेकिन दामोह में आयोजित हुए साक्षात्कार में घोटाले से पर्दा उठ गया। वहीं मामले की सीबीआई जांच की गई है, जिसमें सीबीआई ने 44 गवाह पेश किए हैं और चार आरोपियों को गिरफ्तार भी किया है। वहीं केस की जांच करीब दो साल तक चलने के बाद अब कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया है।
और जबलपुर के सेठ गोविंद दास विक्टोरिया अस्पताल का एम्प्लॉयमेंट सर्जरी करने वाला भारत का पहला सर्जरी अस्पताल बन गया है। दरअसल आपको बता दें कि राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत जन्म से गूंगे बहरे एक बच्चे की सफल एम्प्लॉयमेंट सर्जरी की गई। ये surgery CMHO doctor Murli Agarwal के नेतृत्व में आचार्य शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर हिमांशु आचार्य और डॉक्टर विशाल मेहरा की टीम ने की। वहीं अस्पताल के सीएमएचओ डॉक्टर अग्रवाल ने बताया कि प्रदेश के साथ साथ संभवतः यह एम्प्लॉयमेंट करने वाला देश का पहला जिला अस्पताल बन गया है। फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ।